नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. हर इंसान के शरीर पर प्राकृतिक रूप से तिल होते हैं। कुछ तिल काले होते हैं और कुछ तिल लाल होते हैं। कभी-कभी तो ऐसी जगहों पर तिल हो जाते हैं कि लोगों को तिल से ही नफरत हो जाती है। और हम आपको इसी कड़ी में आज बतलाएंगे कि शरीर के कौन से हिस्से का तिल आपको खुशकिस्मत बनाता है। हालांकि हमारे शास्त्रों की माने तो तिल का बहुत ही ज़्यादा महत्व है और तिल जिस भी अंग पर होता है हमारे शरीर का, उसका प्रभाव खुद ब खुद हमारे जीवन पर पड़ने लगता है, या कहें तो हमारा जीवन भी वैसा ही हो जाता है। लाल तिल शरीर पर होना कहीं भी हो चाहे, बहुत शुभ होता है, लेकिन काला तिल सिर्फ जगह के अनुसार ही शुभ होता है। अब वो मायने रखता है कि किस जगह पर है वो तिल। बहुत सारे जगह पर काला तिल अशुभ प्रभाव भी डालते हैं, पर लाल तिल के बारे में ऐसा नहीं होता, वो कहीं भी है वो शुभ ही फल देते हैं। तिल या मस्सा, आज हम दोनों के बारे में बात करेंगे। वैसे तो सामुद्रिक शास्त्र में इसके बारे में बहुत सी बातें बताई गई है, चलिए उसी कड़ी में हम आपको कुछ बातें बतलाते हैं। अगर आपके नाक के दाहिने तरफ, नाक खड़ी नाक होती है, उसमें दो छिद्र होते हैं, दो आप दोनों पार्ट ले सकते हैं, उसमें से दाईं तरफ अगर तिल है, नाक के दाईं तरफ कहीं भी ऊपर से नीचे तक, तो इसका मतलब है आप दिखते भी सुंदर होंगे और सौभाग्यशाली हैं आप। संतान का सुख आपको मिलेगा ही मिलेगा। और नाक के दाईं तरफ का तिल अगर आप लड़की हैं, आपका है, तो इसका मतलब है आपको आपके मायके का प्यार लाइफ टाइम मिलता रहेगा। लेकिन अगर नाक के बाईं तरफ तिल हो तब इसका मतलब क्या होता है? इसका अर्थ होता है जीवन साथी आपको प्यार करने वाला मिलेगा और आपका दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहेगा। आप मेहनत के बल पे जो भी चाहें वो प्राप्त कर सकते हैं, यानी आप जितनी भी मेहनत कीजिएगा उसका फल आपको ज़रूर मिलेगा। अगर नाक की ठीक सामने, नाक का जो आगे वाला पोर होता है, अगर आपने देखा होगा बहुत सारी लड़की को लड़का को वहाँ पर नाक के ठीक सामने मस्सा या तिल होता है। क्या आपको पता है ये क्या होता है? इसका अर्थ होता है आप बहुत सारे चीज़ों में आप महारथी हैं, यानी अगर खाना बनाते हैं तो उस क्षेत्र के महारथी हैं, आप जो भी काम करते हैं उसके महारथी हैं। साथ ही आपको कोई भी चीज़ सीखने की बहुत ललक होती है और धन की कमी आपके पास कभी नहीं होती। धनवान होते हैं, सौभाग्यशाली होते हैं अगर आपके नाक के ठीक आगे में तिल है तो। लेकिन एक गड़बड़ बात है, आपका क्रोध बहुत ज़्यादा होता है, और दूसरी बात, ये आपके वैवाहिक जीवन पर भी कभी-कभी असर डाल देता है। हालाँकि बाकी सारे तिल भी अपने अपने मायने रखते हैं। हालाँकि बहुत सारे मत ये भी कहते हैं कि जिन लोगों के नाक में तिल होते हैं वे थोड़े नखरीले स्वभाव के होते हैं, लेकिन नाक का तिल आपको दरिया दिल बनाता है। आप अपने करियर में बहुत कुछ पा सकते हैं, थोड़ी सी मेहनत और सफलता आपके हाथ में। अब हम बात करते हैं आपके टोड़ी पर तिल के। ये जो तिल है, ओठों के नीचे वाला जो हिस्सा होता है, शुभ संकेत होते हैं। आम तौर पर माना जाता है कि जिनके भी ओठों के नीचे वाले पार्ट में तिल होता है, उनके बने बनाए हुए कार्य कभी नहीं बिगड़ते, या फिर कहें तो आपके बिगड़े काम भी बन जाते हैं। जो नामुमकिन सी चीज़ है वो भी बन जाती है, वो भी ठीक हो जाती है। आपको आपके पार्टनर से बहुत जचती है या कहें तो जमती है, उनसे अच्छा बॉन्डिंग रहता है और आपकी धन वाली जो स्थिति है वो मजबूत होती है। कहते हैं जिनके पीठ पर तिल होता है वो स्वभाव से बहुत रोमांटिक होते हैं और हमेशा ही हंसते रहने वाले होते हैं। चाहे अंदर कितना भी तकलीफ हो पर चेहरे पर स्माइल रहेगी। हाँ, घूमने फिरने के शौकीन होते हैं, खुश मिजाज। पीठ में तिल वाले लोग जो होते हैं उनके बच्चे भी उन्हें बहुत प्यार करते हैं। अगर कहा जाए तो ज्योतिष के अनुसार जिनके भी पीठ पर तिल होते हैं वो खुशनसीब होते हैं। अगर आपके हाथों की बात करें तो आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों के हथेली में तिल होते हैं, कभी-कभी तो पर्वतों पे भी होते हैं। पर्वत पर तिल होना उस ग्रह को कमज़ोर करता है, लेकिन अगर आपके हथेली के बीचों बीच तिल है तो माना जाता है कि आपको जीवन में निराशा कभी नहीं मिलती, हमेशा सफलताएं ही मिलती रहती है और आप तरक्की करते चले जाते हैं। इसका कारण भी है क्योंकि आप हार नहीं मानते, जो मिलती है उसी में खुश भी रहते हैं और हर एक चीज़ आपको मिल भी जाती है भाग्य से, ऐसा कहा जाता है। अगर आपके दाहिने गाल के में तिल हो तो इसका मतलब है आप शर्मीले स्वभाव के होंगे और ज़्यादातर लोगों से घुल घुलना मिलना आपको पसंद नहीं होता है। बहुत कम दोस्त होते हैं, लेकिन जो भी होते हैं वो पक्के होते हैं और दिखावा आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। अब बात करते हैं आपके ललाट की। अगर आपके ललाट पर तिल है तो इसका मतलब होता है शुरुआती जीवन में संघर्ष होगा, पर इसके बाद आपकी किस्मत चमक जाएगी। यानी धीरे धीरे यहाँ पर से आपका करीब 24-22 ईयर के बाद से आपका भाग्योदय होने लगता है।
दोस्तों, हम ये भी बतला दें आपको, महिलाओं के लिए बाएँ हिस्से का तिल शुभ होता है और पुरुषों के लिए दाहिने हिस्से का तिल। अब आप अपने हिसाब से देख सक, सुन सकते हैं कि हमने जैसा बतलाया है। अगर आप महिला हैं, बाएँ हाथ बाह में तिल है तो इसका मतलब है आपके पति प्यार करने वाले मिलेंगे। और अगर आप पुरुष हैं और दाहिनी बाह में तिल है तो इसका मतलब है आपकी जीवन संगिनी जो होगी वो आपको बहुत मान सम्मान देगी। तो दोस्तों, ये थे कुछ तिल जो खुशनसीब के ही शरीर पर होते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।